Hello friends and student, pharmaceutics के इस वीडियो में हम लोग चैप्टर वन में history of profession of pharmacy in India में history of pharmacy practice in India के बारे में बात करेंगे। इस वीडियो में हम लोग Pharmacy Practice की इंडिया में क्या हिस्ट्री है उसके बारे में बात करेंगे और जो Pharmacy Practice है उसका इंडिया में किस तरीके से डेवलपमेंट हुआ उसके बारे में यहाँ पे बात करेंगे। मेरा नाम है डॉक्टर महताब सिंह, तो चलिए शुरू करते हैं।
कोई भी सपना साकार करने के लिए सबसे जरूरी है सही कोच का होना। चुनिए doctor P K S and doctor M P S classes को और करें अपने B.Pharm D Pharm का सपना साकार। Download the app now.
तो अगर हम लोग history of profession of pharmacy in India के बारे में बात करते हैं तो इसके लास्ट वीडियो में हम लोगों ने history of pharmacy profession in India में Pharmacy Education के रिलेशन में इंडिया में Pharmacy Profession की क्या हिस्ट्री है उसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया था और जो, अ, इंडस्ट्रीज है उसके रिलेशन में इंडिया में Pharmacy Profession की क्या हिस्ट्री है उसके बारे में हम लोग बात कर चुके हैं। तो वो वीडियो अगर आपसे मिस हो गए हैं तो उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ पर जाके आप उसको भी देख सकते हैं। इस वीडियो में हम लोग Pharmacy Practice की इंडिया में क्या हिस्ट्री है उसके बारे में बात करेंगे। तो अगर हम लोग सिंपली देखें कि Pharmacy Practice बेसिकली क्या होती है, तो ये जो Pharmacy है उसी का एक हमारा डिसिप्लिन है, एक ब्रांच होती है और ये किस चीज़ में इन्वॉल्व होता है तो बेसिकली जो फार्मासिस्ट हैं उनका प्रोफेशनल रोल को डेवलप करने में Pharmacy Practice हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होती है। तो हम लोग आसान तरीके से कह सकते हैं कि जो हमारे फार्मासिस्ट हैं जो कि हॉस्पिटल्स वगैरह में होते हैं, हेल्थ केयर जो सर्विसेज है उसमें होते हैं, तो वहाँ पे वो अपने प्रोफेशनल रोल को, अ, Pharmacy Practice के थ्रू हमें डेवलप करते हुए देखने को मिलते हैं। अब अगर हम लोग जो Pharmacy Practice है उसके स्कोप के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली अगर जो, अ, Pharmacy Practice है उसके ट्रेडिशनल रोल के बारे में बात करते हैं, जो पुराना हमारा समय है उसमें उसके क्या रोल होते थे उसको देखें तो वो बेसिकली जो मेडिकेशन है उसकी कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग में हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होते थे कि मतलब जो भी कंपोनेंट है, जो भी हमारा वहाँ पे मेडिकेशन है उसको किस तरीके से तौलना है, किस तरीके से उसका मेजरमेंट करना है और किस तरीके से प्रॉपरली उसको प्रिपेयर करके और डिस्पेंस करना है, उसमें हमें Pharmacy Practice में फार्मासिस्ट इन्वॉल्व देखने को मिलते थे। अब अगर हम लोग जो Pharmacy Practice है उसके मॉडर्न रोल के बारे में बात करते हैं, जो, जो ये इस समय वो मॉडर्न सर्विसेज प्रोवाइड करता है, वो बेसिकली ये जो हमारे Pharmacy Practice के लोग हैं वो क्लिनिकल जो सर्विसेज है उसमें हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होते हैं। जो भी हमारा मेडिकेशन है उसका सेफ और इफ़ेक्टिव, अ, उसका उपयोग हो, उसकी जो रिव्यूइंग की प्रोसेस है उसमें वो हमें इन्वॉल्व देखने को मिलते हैं और जो ड्रग है उसकी जो प्रॉपर इंफॉर्मेशन है उसको प्रोवाइड करते हुए हम, हमें Pharmacy Practice के लोग यहाँ पे अब इन्वॉल्व देखने को मिलते हैं। तो अब जो हमारे Pharmacy Practice के लोग हैं उनका जो रोल है वो हमें और ज़्यादा अच्छा होते हुए देखने को प्राप्त हो रहा है। अब अगर हम लोग जो Pharmacy Practice है उसकी ओरिजिन के बारे में बात करते हैं कि बेसिकली ये इंडिया में किस टाइम पे किस तरीके से स्टार्ट हुआ था। तो जो हमारा इंडिया है उसमें Pharmacy Practice की जो ओरिजिन है वो बेसिकली उसके जो ट्रेसेस हैं वो हमें प्री इंडिपेंडेंस जो एरा है, मतलब आज़ादी के पहले का टाइम है, वहाँ पे हमें इसके ट्रेसेस देखने को मिलते हैं। मतलब Pharmacy Practice उसी समय कुछ हद तक इंडिया में स्टार्ट हो गया था। उस समय क्या होता था कि जो एक तरह से ब्रिटिशर्स थे वो क्या करते थे कि जो भी वो एलोपैथिक ड्रग को बाहर की कंट्री से इंपोर्ट करते थे, बाहर की कंट्री से जब वो मंगवाते थे उसको, तो फिर वहाँ पे वो जो इंडिया में ड्रग स्टोर्स कुछ थे उसमें वो अवेलेबल थी और फिर वहाँ पे Pharmacy Practice हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है। तो उस समय जो वहाँ पे फार्मासिस्ट थे वो बेसिकली वो जो ड्रग स्टोर है वहाँ से उन जो, जो हमारी एलोपैथिक ड्रग्स हैं उनको प्रॉपरली प्रिपेयर करते थे, उनकी कंपाउंडिंग करते थे, डिस्पेंसिंग करते थे और उसको वहाँ पे पेशेंट को प्रोवाइड करते हुए देखने को मिलते थे। उसके बाद में अगर हम लोग यहाँ पे बात करते हैं तो उस समय जो Pharmacy Practice था वो बेसिकली जो यहाँ पे बिजनेस ओरिएंटेड एक प्रोग्राम था। हम या सिंपली कह सकते हैं कि जो वहाँ पे Pharmacy का हमारा प्रोफेशन था वो, वो वहाँ पे बेसिकली बिजनेस ओरिएंटेड था। और उस कंडीशन में क्या होता था कि जो भी स्टूडेंट थे या जो लोग इसमें इन्वॉल्व होते थे उनको जो ड्रग की हमारी सेलिंग की प्रोसेस है उसमें ट्रेंड किया जाता था और उनको उस समय जो ड्रग सेलर है उसके नाम से हम लोग बुलाते थे या डिस्पेंसर्स के नाम से उसको उनको इंडिकेट करते थे। तो इस तरीके से जो भी हमारा ड्रग का सेलिंग की प्रोसेस है उसमें उनको ट्रेंड किया जाता था। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो बेसिकली जो हमारा प्री इंडिपेंडेंस हमारा एरा है, आज़ादी के जो हमारा पहले का टाइम है, वहाँ पे क्या था कि जो Pharmacy Practice थी वो हाईली अनरेगुलेटेड थी, मतलब कोई भी नियम कानून उतने ज़्यादा नहीं थे। जो भी हमारे फार्मासिस्ट वहाँ पे इन्वॉल्व होते थे वो जो Pharmacy Practice करते थे उसके ऊपर किसी भी प्रकार का कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं होता था। मतलब वहाँ पे कोई भी और वो किसी भी वो तरीके से जो ड्रग का हमारा वो सेलिंग है या उसकी कंपाउंडिंग और डिस्पेंसिंग की प्रोसेस है वो वहाँ पे किसी भी नियम को फॉलो करके नहीं होती थी, वो वहाँ पे टोटली अनरेगुलेटेड एक प्रैक्टिस थी। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो उस टाइम पे क्या होता था कि जो भी उस समय जो जो डॉक्टर्स वहाँ पे थे वो बेसिकली उनके जो क्लिनिकल असिस्टेंट वगैरह थे जो कि उनके साथ में उनकी हेल्प किया करते थे, उन्हीं को डिस्पेंसिंग जो मेडिसिन का डिस्पेंसिंग है उसमें वो उनको ट्रेंड करते थे और अपने साथ उनको जो डिस्पेंसिंग की प्रोसेस है उसमें यूज़ करते थे। मतलब कोई भी कोर्स नहीं था, कोई भी प्रोफेशनल वहाँ पे नहीं थे। जो उनके वहाँ पे असिस्टेंट वगैरह होते थे, किसी एक आदमी को उन्होंने वहाँ पे रख लिया, उनको हल्का सा डिस्पेंसिंग की प्रोसेस में जो ट्रेंड है वो कर दिया और उसके बाद में फिर वो वहाँ पे डिस्पेंसिंग की प्रोसेस में उसको यूज़ करते थे।
उसके बाद अगर हम लोग जो Pharmacy Practice है उसके इंडिया में स्टार्ट के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली 1870 के आसपास केमिस्ट और ड्रगिस्ट जो प्रोग्राम है वो इंडिया में पहली बार स्टार्ट हुआ था। और उसमें क्या होता था कि जो स्टूडेंट थे उनको जो Pharmacy Practice की स्किल है, Pharmacy Practice की जो कला है उसमें उनको ट्रेंड किया जाता था, उसकी जो, जो उसकी स्किल है उसको वहाँ पे उनको बताया जाता था। तो यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि जो Pharmacy Practice है वो कुछ हद तक अपने प्रॉपर रूप में आना स्टार्ट हुआ था। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं तो जो हमारे कंपाउंडर्स हैं जो कि आजकल फार्मासिस्ट कहलाते हैं, पुराने टाइम में उनको कंपाउंडर्स कहा जाता था, उनको एक जो फॉर्मल ट्रेनिंग है वो कब स्टार्ट हुई तो बेसिकली बंगाल में 1881 के आसपास एक जो फॉर्मल ट्रेनिंग है कंपाउंडर्स की वो हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलती है अगर हम लोग हिस्ट्री के बारे में बात करते हैं। उसके बाद में अगर हम लोग देखें तो जो हमारा ट्वेंटी सेंचुरी है, बीसवीं शताब्दी है, उसकी अगर हम लोग जो अर्ली पीरियड है उसमें बात करते हैं, मतलब कि अप्रॉक्सीमेटली जो हमारा 1900 का टाइम था उस टाइम पे अगर हम लोग यहाँ बात करते हैं तो वहाँ पे जो फार्मासिस्ट थे इस पीरियड में वो बेसिकली डिस्पेंसिंग की प्रोसेस में इन्वॉल्व हुआ करते थे, फार्मूलेशन की प्रोसेस में वो वहाँ पे इन्वॉल्व थे और जो भी हमारे नेचुरल प्रोडक्ट हैं उनकी जो मेडिसिनल प्रॉपर्टी है उसको स्टडी करते हुए जो स्टडी करने की प्रोसेस है उसमें हमें इन्वॉल्व देखने को मिलते थे। तो हम लोग सिंपली यहाँ पे कह सकते हैं कि जो हमारी बीसवीं सदी है उसमें जो फार्मासिस्ट थे वो डिस्पेंसिंग मतलब जो भी सब्सटेंस है उनको किस तरीके से प्रॉपरली तौलना है, नापना है, उसमें इन्वॉल्व होते थे। फिर उसको वहाँ पे जो एक फार्मूलेशन है कोई भी सिरप या पाउडर के फॉर्म में उसको वहाँ पे फार्मूलेट करने की प्रोसेस में इन्वॉल्व होते थे और जो हमारे नेचुरल प्रोडक्ट हैं उनके अंदर क्या-क्या मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं उसकी स्टडी में हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होते थे। उसके बाद में जब वर्ल्ड वार टू स्टार्ट हुआ तो उसके बाद में क्या हुआ कि फिर हमारा जो यहाँ मेडिसिन है उसकी साइंटिफिक जो अप्रोच है उसका एप्लीकेशन हमें स्टार्ट होते हुए देखने को मिलता है। तो जब वर्ल्ड वार टू ख़त्म हुआ तो उसके बाद में जितनी भी जो मेडिसिन थी उनके उस प्लेस पे वो तो अचानक वहाँ पे जो कंडीशन है वो आई और उसमें अधिकतर मेडिसिन वहाँ पे यूज़ होना स्टार्ट हो गई। तो कुछ तो फ़ायदेमंद थी लेकिन काफ़ी हद तक जो मेडिसिन थी वो काफ़ी नुकसान लोगों को उस प्लेस पे कर रही थी। तो अब क्या हुआ कि इसके बाद में जो मेडिसिन है उसकी एक साइंटिफिक अप्रोच या कह सकते हैं कि जो हमारा वैज्ञानिक अप्रोच है वो वहाँ पे स्टार्ट हुई और उसके बाद में काफ़ी सारी जो फार्मा इंडस्ट्री है वो हमें ग्रो होते हुए वो वहाँ पे हमें ग्रो होते हुए देखने को मिली। और फिर क्या हुआ कि जो भी ड्रग प्रोडक्ट थे वो जो फार्मासिस्ट है वो फैक्ट्री में उसको बनाना स्टार्ट कर दिया। तो इस तरीके से हम यहाँ पे इस प्लेस पे कह सकते हैं कि वर्ल्ड वॉर टू के बाद में जो फार्मासिस्ट हैं जो कि अभी तक किसी शॉप वगैरह में कंपाउंडिंग या डिस्पेंसिंग की प्रोसेस कर रहे थे, उन्होंने वर्ल्ड वॉर टू के बाद में जो फैक्ट्रीज़ हैं, फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री है, उसके अंदर दवाइयों को बनाना स्टार्ट किया। उसके बाद में अगर हम लोग बात करते हैं कि जो हमारा ट्वेंटी सेंचुरी है उसके जो हाफ हमारा पीरियड है, उसका जो सेकंड हाफ है, मतलब 1950 के बाद जब हमारा देश आज़ाद हो गया, उसके बाद में क्या हुआ कि जो फार्मासिस्ट थे फिर उनकी जो एजुकेशन है वो फिर वहाँ पे अच्छी होना स्टार्ट हो गई। और फिर जो हमारे फार्मासिस्ट वहाँ पे एक तरह से फार्मेसी फील्ड में एजुकेटेड जो हमारे पर्सन थे वो क्लिनिकल फार्मेसी को वो वहाँ पे स्टार्ट किया उन्होंने। और जो भी ड्रग प्रोडक्ट है उनके जो फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर्स हैं उनको इस्टेब्लिश करना उन्होंने स्टार्ट किया। तो अगर हम लोग फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर के बारे में बात करते हैं तो बेसिकली इसमें हम लोग ड्रग का जो एब्जॉर्प्शन है, किस रेट से ड्रग एब्जॉर्ब होके हमारे बॉडी के अंदर जा रही है उसकी स्टडी करते हैं, किस तरीके से ड्रग का हमारे बॉडी के अंदर डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है उसकी हम लोग स्टडी करते हैं। उसके बाद में ड्रग किस तरीके से बॉडी में मेटाबोलाइज हो रही है उसकी स्टडी हम लोग करते हैं, और बॉडी से किस तरीके से उसका एलिमिनेशन हो रहा है, ये सब जो हमारा एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और एलिमिनेशन की प्रोसेस है, ये बेसिकली हमारे फार्माकोकाइनेटिक पैरामीटर कहलाते हैं। और फिर हमारा जो हमारे फार्मासिस्ट थे वो इस प्रोसेस में क्लिनिकल फार्मेसी में यहाँ पे इन्वॉल्व होते हुए हमें देखने को प्राप्त हुए। उसके बाद में जब हमारा इंडस्ट्रियलाइजेशन का जो दौर है वो आया, जब इंडस्ट्री इंडिया में काफ़ी तेज़ी से लगना स्टार्ट हो गई, तो उसके साथ साथ में उसके साइमल्टेनियसली ही यहाँ पे जो हमारा यहाँ पे था फार्मास्यूटिकल केयर की फ़िलॉसफी है वो भी हमें स्टार्ट होते हुए देखने को प्राप्त हुई। तो मतलब कि जो हमारे कुछ फार्मासिस्ट थे वो जो इंडस्ट्रीज़ हैं उनमें क्या कर रहे थे, जो दवाइयाँ बनाने का काम है वो कर रहे थे। उसके साथ साथ में जो और फार्मासिस्ट थे वो यहाँ पे जो फार्मास्यूटिकल केयर का सिस्टम है उसकी फ़िलॉसफी में हमें इंगेज देखने को प्राप्त हो रहे थे। और ये जो हमारे फार्मासिस्ट थे वो बेसिकली यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो हमारा मेडिकेशन है उसका अप्रोप्रिएट यूज किस तरीके से हो उसमें वो यहाँ पे जो है वो वहाँ पे इन्वॉल्व थे, जिससे कि जो भी ड्रग प्रोडक्ट है उसका पॉजिटिव आउटकम प्राप्त हो सके, उसमें हमें ये इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होते हैं। तो हम लोग सिंपली कह सकते हैं कि जो इंडस्ट्रियलाइजेशन की प्रोसेस भी जब काफ़ी तेज हुई, तो साथ साथ में फार्मास्यूटिकल केयर की भी जो फील्ड है वो उसी के साथ साथ में डेवलप होना स्टार्ट हो गई। और जो हमारे यहाँ पे फार्मासिस्ट, फार्मासिस्ट थे उनका रोल भी और इंक्रीज हुआ, जो अभी तक केवल कंपाउंडिंग, डिस्पेंसिंग या फार्मूलेशन में ही वहाँ पे इन्वॉल्व थे, वो फिर यहाँ पे जो भी हमारा ड्रग प्रोडक्ट है उसको किस तरीके से अप्रोप्रिएटली यूज़ करना है उसके बारे में भी लोगों को जानकारी देना उन्होंने स्टार्ट किया। साथ साथ में जो ड्रग प्रोडक्ट है उसका किस तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव आउटकम हमें मिले उसमें वो हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त हुए। और अब अगर हम लोग इस प्लेस पे बात करते हैं तो जो हमारे फार्मासिस्ट हैं आजकल अगर हम लोग यहाँ देखें तो वो बेसिकली जो भी हमारा थेरेपी का सिस्टम है हॉस्पिटल्स वगैरह में उसकी जो मॉनिटरिंग है उसमें उसके लिए वो रिस्पॉन्सिबल होते हैं कि जो दवाइयाँ हैं उनका ज़्यादा से ज़्यादा असर हो, अच्छा से अच्छा असर हो, उसको जो उसके जो रख रखाव है उसकी देख रेख में वो इन्वॉल्व हमें देखने को मिलते हैं। जो पेशेंट हैं उनको दवाइयों के प्रति जो एजुकेट करने की प्रोसेस में आजकल फार्मासिस्ट हमें इन्वॉल्व देखने को मिलते हैं। साथ साथ में जो भी प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब किए जाते हैं उनकी डिस्पेंसिंग की प्रोसेस में भी वो हमें इन्वॉल्व देखने को मिलते हैं। तो इस तरीके से आजकल जो हमारे इस प्लेस पे जो फार्मेसी प्रैक्टिस के लोग हैं जो कि हॉस्पिटल्स वगैरह या हेल्थ केयर सिस्टम में है, वो जो भी थेरेपी लोगों को दी जा रही है वो सही दी जा रही है कि नहीं उसको भी मॉनिटर करते हैं। पेशेंट को जो जानकारी हमें देनी चाहिए वो प्रॉपरली मिल रही है कि नहीं उसमें वो वहाँ पे इन्वॉल्व होते हैं। और जो प्रिस्क्रिप्शन डॉक्टर के द्वारा लिखा जाता है उसमें भी उसको भी डिस्पेंस करने में वो हमें इन्वॉल्व देखने को प्राप्त होते हैं। तो I think so जो फार्मेसी प्रैक्टिस है उसकी इंडिया में क्या हिस्ट्री है आप लोगों को प्रॉपरली समझ में आ गया होगा। अगर अभी भी कहीं कोई कंफ्यूजन है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस टॉपिक का पीडीएफ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसे ही वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और हमारे ऐप को भी इंस्टॉल करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you.